अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये हो नहीं सकता पाकिस्तान में कोई एकेडमिक डिस्कशन हो, कोई कंपैरिजन हो और उसमें India का ज़िक्र ना आए। तीसरी केस स्टडी जो मैंने आपको from idea to opportunity demonstrate करने के लिए चुनी है, it is one of my personal favourites. ये है India में एक आई केयर हॉस्पिटल की केस स्टडी, जो अब दुनिया की शायद सबसे बड़ी सोशल एंटरप्रेन्योर कंपनी है हेल्थ केयर के अंदर। 1976 में 11 बेड हॉस्पिटल के तौर पे शुरू होने वाला ये काम जो है वो आज एक पूरा कॉन्ग्लोमरेट बन गया हुआ है, जिसमें आई हॉस्पिटल्स हैं, जिसके अंदर आई केयर के रिसर्च इंस्टीट्यूट्स हैं, डॉक्टर्स की स्पेशलाइजेशन आई के अंदर उसके ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, ऑप्थेल्मोलॉजी का जो इक्विपमेंट है, ऐनक, स्लिट लैंप्स, सर्जरी के आलात, वो सारी चीज़ें, लेंसेज, वो बनाने के लिए इंडस्ट्री है और आई बैंक्स हैं। एक पूरी एम्पायर है जो काम कर रही है और मकसद क्या है? India से और दुनिया से अवॉइडेबल ब्लाइंडनेस को ख़त्म करना। शायद आपके इल्म में हो कि बहुत सारे लोग जो देख नहीं सकते, एक्चुअली उनको ब्लाइंडनेस से बचाया जा सकता है। India, पाकिस्तान, बांग्लादेश और दुनिया के बहुत सारे डेवलपिंग कंट्रीज़ में ब्लाइंडनेस की एक बड़ी वजह कैटरेक्ट या सफ़ेद मोतिया है। उम्र के साथ साथ जैसे बाकी जिस्म के हिस्सों में वियर एंड टीयर होता है, इसी तरह आँख का जो लेंस है वो मैला हो जाता है, उस पर खराशें आ जाती हैं, ख़राब हो जाता है। अगर उस लेंस को रिमूव करके नया लेंस लगा दिया जाए तो इंसान की क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो जाती है, वो देख सकता है, वो अपना काम बेहतर तौर पर कर सकता है और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकता है। That was the idea. एक Indian eye specialist doctor Venkat Swami ने अपनी रिटायरमेंट पर सोचा कि वो कैटरेक्ट के ख़िलाफ़ यानी अवॉइडेबल ब्लाइंडनेस के ख़िलाफ़ काम करेंगे और उन्होंने अपनी पेंशन, हत्ता कि अपना जो घर था उसको गिरवी रख के जो उनके पास पैसे थे उनसे एक छोटा सा 11 बेड आई केयर हॉस्पिटल शुरू किया। What was innovative about Aravind Hospital?
इसको ये एक ऐसी इनोवेशन है कि आप हैरान रह जाएंगे। इसको कहा जाता है असेंबली लाइन अप्रोच। आपने शायद रियल लाइफ में कभी देखा हो कि कार्स किस तरह असेंबल होती हैं। एक बेल्ट है जिसके ऊपर पहले वन पीस, फिर दूसरा पीस, फिर तीसरा पीस रखा जाता है, वो जुड़ते जाते हैं और जब वो बेल्ट ख़त्म होती है तो कार तैयार होती है। या फिर बर्गर बनाने का जो प्रोसेस है, पहला साहब जो खड़े हैं काउंटर पे वो सिर्फ ब्रेड रखेंगे, दूसरे प्रोबेबली उसको सेक के कोई उस पर सॉस लगा देंगे, तीसरे उस पर सिर्फ चिकन का पीस रखेंगे, चौथे उसके ऊपर सिर्फ सैलड, और इस तरह से बर्गर तैयार हो जाता है। अरविंद आई हॉस्पिटल को एक्चुअली मैकडोनल्डाइजेशन ऑफ आई केयर भी कहा जाता है कि कैसे इकोनॉमीज़ ऑफ स्केल क्रिएट की गई, जहाँ पे बहुत सारे लोगों को एक ही वक्त में सर्जरी की सहूलत फराहम की जाती है। जब आप बहुत सारा काम एक वक्त में करते हैं तो उस पर ख़र्चा कम हो जाता है, टाइम कम हो जाता है, जिसको इकोनॉमी ऑफ स्केल या असेंबली लाइन अप्रोच कहते हैं। ये वो इनोवेशन थी जिसके ज़रिए से डॉक्टर वेंकट स्वामी ने अपना आइडिया जो है उससे लाखों बल्कि करोड़ों लोगों के लिए ब्लाइंडनेस को अवॉइड करने की अपॉर्चुनिटी क्रिएट की। अरविंद आई केयर में सिर्फ नंबर्स या क्वांटिटी ही पर एम्फसाइज नहीं किया जाता, बल्कि क्वालिटी को भी इंश्योर किया जाता है। वहाँ पे जो शख्स पे कर सकता है वो पे करके आई ट्रीटमेंट लेता है, और बहुत सारे लोग जो पे नहीं कर सकते उनको फ्री आई केयर प्रोवाइड की जाती है। लेकिन क्वालिटी को इंश्योर करने के लिए डॉक्टर्स, पैरामेडिक्स और सारा स्टाफ जो है वो रोटेट करता रहता है। ऐसा नहीं है कि अच्छे डॉक्टर्स जो हैं वो प्राइवेट आई केयर या पेड आई केयर फ्राहम कर रहे हों और लर्नर या ट्रेनी डॉक्टर्स जो हैं वो पुअर और नॉन पेइंग जो हैं उनको फैसिलिटी दे रहे हों, बल्कि तमाम डॉक्टर्स, तमाम स्टाफ, तमाम इक्विपमेंट जो है वो सभी पेशेंट्स के लिए इक्वली इस्तेमाल होता है, जिससे क्वालिटी जो है ऑफ सर्विस वो बेहतर रहती है। आहिस्ता आहिस्ता एहसास हुआ डॉक्टर वेंकट स्वामी को कि सिर्फ सर्जरीज़ करना या मरीज़ों का चेकअप करना काफ़ी नहीं है, बल्कि ये जो सारा सामान इस्तेमाल होता है इस सर्जरीज़ के और आई चेकअप के प्रोसेस में, अगर वो भी हम खुद से अपने लिए बना सकें तो हमारे लिए और सस्ता हो जाएगा, हमारा प्रॉफिट मार्जिन जो है वो बढ़ जाएगा। सो उन्होंने अपनी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट जो है वो भी स्टार्ट कर दिया। उसके साथ साथ उन्होंने डॉक्टर्स की ट्रेनिंग का अपना काम जो है वो एक इंस्टीट्यूट शुरू कर दिया। इस वक्त दुनिया के तकरीबन 27 ममालिक से हज़ारों डॉक्टर हर साल अरविंद ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से आई केयर में ट्रेनिंग लेते हैं।
ये एक बहुत ही इनोवेटिव अप्रोच थी। एक हम सब अब ब्लाइंडनेस देखते हैं, बहुत सारे डॉक्टर्स फ्री सर्विस भी देते हैं, लेकिन किस तरह उसको असेंबली लाइन अप्रोच यूज़ करते हुए इतना फैलाकर इतने लोगों के लिए इस वक्त तक अराविंद छः करोड़ के करीब लोगों को आई ट्रीटमेंट प्रोवाइड कर चुका है। This is amazing. Thank you.